लहसुन के भाव में आई बम्पर तेजी। दिल्ली आजादपुर के मंडी में लहसुन के भाव में गजब की तेजी देखने को मिली। नमस्कार किसान भाइयों, राम राम, जय जवान जय किसान। Raju भैया के चैनल पे सभी किसान भाइयों का स्वागत है। किसान भाइयों, आज तारीख हो चुका है 25 अप्रैल 2024। दिन की बात करें, दिन हो चुका है आज बृहस्पतिवार। आज दिल्ली आजादपुर की मंडी में लहसुन के भाव में गजब की तेज़ी देखने को मिली है, क्योंकि लहसुन की गाड़ियाँ आज बहुत ही कम पहुँची हैं। कम गाड़ियाँ आने से लहसुन के भाव में भयंकर तेज़ी रहा है। मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, दिल्ली आज़ादपुर की मंडी में लहसुन जो है बढ़िया क्वालिटी का लहसुन नहीं आ रहा है, लोकल लहसुन आ रहा है। हिमाचल का, पंजाब का, यूपी का लहसुन ज़्यादा आ रहा है। एमपी मध्य प्रदेश का लहसुन नहीं आ रहा है, क्योंकि मध्य प्रदेश में लहसुन के भाव में काफ़ी तेज़ी बना हुआ है और अभी वहाँ का फ़िलहाल कोई रिपोर्ट नहीं मिल पा रहा है और महंगा होने की वजह से पूरे भारत में लहसुन नहीं जा पा रहा है। अभी फ़िलहाल लोकल लहसुन चल रहे हैं, जैसे हिमाचल, पंजाब, यूपी, बिहार, अलग अलग स्टेट से लोकल ही माल आ रहे हैं और उसकी बिक्री है कम है, क्योंकि कच्चा माल है। कच्चा माल की वजह से उसकी बिक्री कम है, सस्ते भाव में बिक रहा है। लेकिन जो बढ़िया अच्छी क्वालिटी का लहसुन है, जो लहसुन सूख चुका है, उसके भाव में काफ़ी तेज़ी बना हुआ है। अभी हमारे किसान भाई लहसुन के जो स्टॉकेज हैं, अभी कच्चे माल को नहीं खरीद रहे हैं, इस वजह से थोड़ी सी उसमें गिरावट देखने को मिली है, क्योंकि थोड़ा बहुत माल कच्चा आ रहा है। जैसे ये कच्चा माल सूख जाएगा, आने वाले एक महीने के अंदर में लहसुन के भाव में अच्छी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, अगर आप लहसुन का स्टॉक किए हैं, अगर सस्ते में आप ख़रीदे हैं, अगर भाव अच्छा बना है, अगर किलो में पंद्रह बीस रुपये की मार्जिन मिल रही है, तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, मेरे प्यारे प्यारे व्यापारी भाइयों, आप लहसुन को निकालें। व्यापार करने का मतलब ये है कि ख़रीदो बेचो, ख़रीदो बेचो और हरदम उसका लाभ लेते रहो। अगर आप चाहते हैं कि हम एकदम से स्टॉक कर लेंगे, महंगा होगा तब बेचेंगे, तो आपको एक बार ही मुनाफा या घाटा देखने को मिलेगा। लेकिन अगर आप खरीदेंगे, बेचेंगे, खरीदेंगे, बेचेंगे तो आप आगे बढ़ते रहेंगे और अच्छा मुनाफा कमा जाएँगे। तो मेरे कहने का मतलब है समय समय पे लाभ लेते रहें और समय समय पे आप लहसुन को बेचते रहें, खरीदते रहें। अगर सस्ता माल मिलता है, अगर आपको कम रेट में मिल जाता है तो आप ख़रीद लें उसको। दो दिन, चार दिन, पाँच दिन रख के भाव अगर दस पाँच में बढ़ जाता है तो उसको बेच दें। फिर देखते रहें देखते रहें, जिस दिन मंदा बाज़ार हो गया, मंडी में ज़्यादा माल आ गया, उस दिन आप ख़रीद लें। ख़रीदने के बाद दो चार दिन देखते रहें, जिस दिन माल कम आ गया उस दिन बेच दें। जैसे जैसे आप मेरे किसान भाइयों, मेरे व्यापारी भाइयों, जैसे आज के दिन दिल्ली आज़ादपुर के मंडी में लहसुन की गाड़ियाँ कम पहुँची हैं और वहाँ लहसुन के भाव में भयंकर तेज़ी देखने को मिली है तो यही वक्त है, यही समय है। अगर कम गाड़ियाँ आई हैं तो आप अपने माल को निकालें और दिल्ली में पहुँचा दें, पैसा कमा लें। मेरे कहने का मतलब है समय समय पे आप अगर लाभ लेते रहेंगे, समय समय पे आप इसको माल को बेचते निकालते रहेंगे तो आप अच्छे मुनाफे में रहेंगे और आपका घाटा नहीं होगा। घाटा तब होता है जब आप स्टॉक कर लेते हो और इंतज़ार करते हो कि तेज़ी आएगी, तेज़ी आएगी। तो तेज़ी और मंदी लाना भगवान के हाथ में है, ये हमारे और आपके हाथ में नहीं है। भगवान की मर्ज़ी है कि कब तेज़ी लाएगा, कब मंदी लाएगा। कोई सोचा नहीं था कि नया लहसुन इस भाव में बिकेगा, लेकिन नया लहसुन भी सौ से ऊपर बिक रहा है। और अगर ऐसा बाज़ार चलता रहा तो डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ के भाव में बाज़ार बन सकता है। लेकिन ये हमारे और आपके बस में नहीं है, ये तो ऊपर वाला बैठा परमात्मा के बस में है, वो जो मर्ज़ी करे, हम तो उसके हाथ कठपुतली हैं, जैसे वो नचाएगा वैसे नाचेंगे। फ़िलहाल बता दूं मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, जो लहसुन का बाज़ार इस समय इस वक्त पूरे भारत बना हुआ है, चाहे बिहार की मंडी हो, चाहे वो पंजाब की मंडी हो, चाहे वो हरियाणा की मंडी हो, चाहे वो दिल्ली की मंडी हो, चाहे वो उड़ीसा की मंडी हो, चाहे वो कहीं किसी जगह की मंडी हो, हर मंडी में जो लहसुन का भाव है, जो इस समय लहसुन का बाज़ार चल रहा है, नीचे साठ रुपये से लेकर ऊपर डेढ़ सौ, एक सौ साठ रुपये किलो के हिसाब से थोक भाव में इसका बाज़ार बना हुआ है। यानी छः हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार कुंटल के हिसाब से पूरे भारत में लहसुन का बाज़ार चल रहा है। अलग अलग स्टेट में, अलग अलग राज्य में दस रुपये, पाँच रुपये, चार रुपये, दो रुपये ऊपर नीचे चढ़ाव चल रहा है। लेकिन अगर आप कहें कि भयंकर गिरावट आएगी, तीस रुपये, चालीस रुपये, पचास रुपये लहसुन का भाव होगा, तो आप दिमाग से निकाल दें, इतना सस्ता लहसुन नहीं होने वाला है। जैसे ही लहसुन प्रॉपर सूख गया, यूपी का, हरियाणा का, पंजाब का लहसुन जो अगर सूख जाता है एक महीने के अंदर, फिर आपको दिखेगा कि लहसुन के भाव में कितनी तेज़ी देखने को मिलेगी। क्योंकि इस साल लहसुन के भाव में अच्छा मुनाफा हमारे किसान भाई, व्यापारी भाइयों को होने वाला है। और अगर समय समय पे आप माल खरीदते रहेंगे, माल बेचते रहेंगे, माल खरीदते रहेंगे, तो आप आगे बढ़ते जाएंगे और आने वाले समय में आप लहसुन में अच्छी तेज़ी मिलेगी।